तो चलिए स्टूडेंट लेकर आया हूँ एक और इम्पोर्टेंट क्लास और आज की जो हमारी क्लास है इसका टॉपिक रहने वाला है Chemical Equation. ठीक है, तो Chemical Equation को थोड़ा मैं आपको समझाऊंगा इस क्लास के अंदर। प्रीवियस क्लास में हमने केमिकल रिएक्शन के बारे में डिटेल के अंदर स्टडी करी थी कि Chemical Reaction एक्चुअल में क्या होती है। उससे प्रीवियस क्लास में हमने केमिकल एंड फिजिकल चेंजेस के बारे में पढ़ा था। तो जिन स्टूडेंट ने वो क्लासेस मिक्स कर दी है वो प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है मैंने, प्लेलिस्ट का एक लिंक है अवेलेबल डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ से जाकर के उन क्लासेस को जो है देख सकता है। ठीक है, अब देखो Chemical Equation एक्चुअल में क्या है, बहुत सिंपल है कि जो केमिकल रिएक्शंस हमारे डेली लाइफ के अंदर होती है उनको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका होता है जिसे हम कहते हैं Chemical Equation. तो हम इसके लिए ये लिख सकते हैं सिंपली कि representation, representation of chemical reaction, chemical reaction, chemical reaction को रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है उसे हम कहते हैं Chemical Equation. अब यहाँ स्टूडेंट Chemical Equation जो है वो दो टाइप की होती है। ठीक है, Chemical Equation जो है वो हमारी दो टाइप की होती है। पहली होती है वर्ड इक्वेशन, वर्ड इक्वेशन, और सेकंड होती है सिंबॉलिक इक्वेशन, सिंबॉलिक इक्वेशन। ठीक है, तो जैसे आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि इनके अंदर हम वर्ड का और स्टेटमेंट, सेंटेंस का यूज़ लेते हैं इक्वेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए, और सिंबॉलिक इक्वेशन के अंदर हम सिंबल्स की हेल्प लेते हैं इक्वेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब यहाँ पर जो है हमें एक बात और ध्यान रखनी है कि हमारी बुक के अंदर ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस है वो सिंबॉलिक इक्वेशन को दिया हुआ है। ठीक है, काफ़ी जगह आप सिंबॉलिक इक्वेशन को ज़्यादा देखोगे, वर्ड इक्वेशन को कम देखोगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि सिंबॉलिक इक्वेशन जो होती है वो ईजी टू अंडरस्टैंड होती है, मोर इन्फॉर्मेटिव होती है और आसानी से इसको लिखा जा सकता है, है ना। अब आप इसको ऐसे समझो कि हम सभी सोशल मीडिया ऐप यूज़ लेते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर हम चैट करते हैं। अब चैट के अंदर हम, हमारे पास में दो तरीके हैं। एक तो हम स्टेटमेंट लिख करके समझाएं अपनी बात को, और दूसरा तरीका है हम इमोजीज़ की हेल्प लें। ठीक है, तो देखो जैसे कि हमें लिखना है I am happy, I am happy लिखेंगे और एक सिंपली हैप्पी वाली इमोजी हम यूज़ में लेंगे। तो ज़्यादा आसान तरीका कौन सा है? डेफिनेटली जो इमोजी हम लगाएंगे वो ज़्यादा आसान तरीका होगा और ये ज़्यादा एक्सप्रेसिव भी है। वर्ड इक्वेशन और सिंबॉलिक इक्वेशन के अंदर भी यही डिफरेंस है, मतलब दोनों का एक ही है, पर्पस दोनों का एक ही है कि Chemical Reaction को रिप्रेजेंट करना। वर्ड इक्वेशन में हम वर्ड्स की हेल्प से Chemical Reaction को रिप्रेजेंट करते हैं और सिंबॉलिक इक्वेशन में हम सिंबल्स की हेल्प से Chemical Reaction को रिप्रेजेंट करते हैं। I hope इतना जो है सभी बच्चों को क्लियर हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर जो है एक एक एग्जाम्पल मैं दोनों टाइप के दे देता हूँ। जैसे, अ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ कार्बन plus oxygen arrow carbon dioxide, carbon dioxide. ये एक केमिकल रिएक्शन थी जिसके अंदर हमने कार्बन को ऑक्सीजन की साथ में मिलाया तो हमें कार्बन डाइऑक्साइड देखने को मिली, ठीक है। तो वर्ड के अंदर हम इस तरीके से लिख सकते हैं। इसका भी एक और तरीका होता है कि हम पूरा स्टेटमेंट यूज़ में लें। फॉर एग्जांपल कि we have carbon that reacts with oxygen to produce carbon dioxide, इस तरीके से हम पूरा डिटेल के अंदर लिखें। जबकि सिंबॉलिक इक्वेशन को हम ये लिख सकते हैं कि कार्बन का जो सिंबल होता है वो होता है सी, ऑक्सीजन का सिंबल होता है ओ टू, और इन दोनों को जब हम केमिकली रिएक्ट करवाएंगे तो बन जाएगा C O two, that is called carbon dioxide. ये बेटा इनका होता है सिंबॉलिक, uh, वे केमिकल रिएक्शन को रिप्रेजेंट करने का, ठीक है। तो ये सारी बात हुई हमारी केमिकल इक्वेशन की। अब यहाँ पर जो है थोड़ी एक दो चीज़ें और आती है इक्वेशन के अंदर। यहाँ पर आपने नोट किया होगा कि मैंने एक तो प्लस लगाया है और प्लस के अलावा ये एरो लगाया है, ठीक है ना। तो सबसे पहले इन प्लस के बारे में बताता हूँ। हमारे पास में जो इनिशियल सब्सटेंस होते हैं, जो हमारे पास में इनिशियल सब्सटेंस होते हैं उनको हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में रखा लिखा जाता है। लेफ्ट हैंड साइड में यानी कि इस, इस साइड में लिखा जाएगा जो हमारे पास इनिशियल सब्सटेंस है। और जो हमारे पास में न्यू सब्सटेंस बन करके आएंगे, न्यू सब्सटेंस, उनको हम लिखते हैं हमेशा राइट हैंड साइड में। जैसे कि हमने कार्बन और ऑक्सीजन को मिलाया तो कार्बन डाइऑक्साइड बनी। कार्बन डाइऑक्साइड एक न्यू सब्सटेंस है, तो न्यू सब्सटेंस हमेशा किस तरफ लिखे जाते हैं, राइट हैंड साइड की तरफ। और राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से जो सेपरेट करता है वो करता है ये एरो। जो एरो हम लगाते हैं ये एक्चुअल में राइट हैंड को और लेफ्ट हैंड साइड को सेपरेट करने के लिए हम लगाते हैं। उसके अलावा जो प्लस है ये ये इंडिकेट करता है कि अगर हमारे पास में initial substance more than one है, ठीक है ना, मोर देन वन ये एक से ज़्यादा अगर है हमारे पास में इनिशियल सब्सटेंस तो उनको हम प्लस लगा करके इंडिकेट करेंगे। अब ये डिपेंड करता है कि केमिकल रिएक्शन कौन सी है। सिंगल इनिशियल सब्सटेंस भी हो सकता है, दो इनिशियल सब्सटेंस या फिर तीन इनिशियल सब्सटेंस भी हमारे पास में हो सकते हैं और तीन से ज़्यादा भी इनिशियल सब्सटेंस हमारे पास में हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि हमारे पास में कौन से टाइप की हम केमिकल रिएक्शन करवा रहे हैं। ठीक इसी तरीके से जो प्रोडक्ट हमारे बनते हैं, सॉरी, जो अपने पास में न्यू सब्सटेंस बनते हैं, ये जो है ये भी ज़रूरी नहीं कि सिंगल न्यू सब्सटेंस बने, मल्टीपल न्यू सब्सटेंसेस भी बन सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है ये तरीका है, मैंने आपको बताया कि लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में किसे लिखा जाता है। राइट हैंड साइड में इनिशियल सब्सटेंस है और राइट हैंड, राइट हैंड साइड में न्यू सब्सटेंस है और लेफ्ट हैंड साइड में इनिशियल सब्सटेंस है। अब यहाँ पर ये जो इनिशियल सब्सटेंस होते हैं ना बेटा, इनको हमारे कहा जाता है रिएक्टेंट्स, इनको कहा जाता है रिएक्टेंट्स।
ठीक है। और ये जो न्यू सब्सटेंस बनेंगे इनको कहा जाता है प्रोडक्ट। ये दो टर्म हैं, इनको हमें याद रखना है। तो हम अपनी इक्वेशन को इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि रिएक्टेंट, ये एक भी हो सकते हैं और एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो रिएक्टेंट्स, फिर बीच में लगाते हैं हम एरो और फिर इस तरफ लिखते हैं हम प्रोडक्ट, और ये भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं तो प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो ये जो है हमारा एक्चुअल तरीका है किसी भी Chemical Equation को लिखने का, ठीक है। अब यहाँ जो है आपने जब आप आगो आगे पढ़ोगे तो आप देखोगे कि कहीं-कहीं जगह पर इस टाइप के एरो भी लगाए हुए दिखेंगे आपको, इस टाइप के एरो। ये क्या इंडिकेट करते हैं? तो सबसे पहले मैं ये बताता हूँ कि ये जो एरो का जो हेड है, एरो हेड, एरो हेड जो है वो हमें बताता है डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन। रिएक्शन किस तरफ जा रही है उसकी डायरेक्शन हमें ये बताता है। तो जैसे हमने देखा कि कार्बन और ऑक्सीजन को हम मिला रहे थे तब जाकर के कार्बन डाइऑक्साइड बन रही थी, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि हम लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ जो है वो जा रहे हैं। इसी तरीके से अगर आपको कहीं पर इस टाइप का एरो देखने को मिलता है तो बेटा उसका मतलब होता है कि ये जो पर्टिकुलर Chemical Reaction है ये रिवर्सिबल नेचर की है। रिवर्सिबल नेचर रिएक्शन का मैंने आपको फर्स्ट वीडियो के अंदर, फर्स्ट क्लास के अंदर बताया था जब अपन फिजिकल केमिकल चेंजेस की बात कर रहे थे। तो कुछ ऐसे भी चेंज होते हैं जो रिवर्सिबल नेचर के होते हैं, उन जगहों पर हम इस टाइप के एरो का यूज़ में लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हुई। आ, मैंने आपको बताया कि Chemical Equation क्या है, उसे किस तरीके से लिखा जाता है और रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की बात हुई। अब एक और एग्जाम्पल से मैं एक, आ, समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ फोटोसिंथेसिस का। फोटोसिंथेसिस याद है आप सभी को, ठीक है, सिक्स्थ क्लास से अपन पढ़ते आ रहे हैं। तो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस में हमारे पास में as a reactant, as a reactant हमारे पास में कार्बन डाइऑक्साइड होती है और वाटर होता है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर होता है। और ये हमारे एरो हम लगाते थे इस तरीके से, और यहाँ पर हमें मिलता है ग्लूकोज जो कि है C six H twelve O six, और ग्लूकोज के साथ में हमें मिलती है ऑक्सीजन। अब यहाँ पर आप नोट करोगे कि यहाँ पर जो रिएक्टेंट है वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जो है वो रिएक्टेंट का काम कर रहे हैं। और ठीक इसी तरीके से ग्लूकोज और जो ऑक्सीजन बनी है ये हमारे प्रोडक्ट हैं। अब यहाँ पर हम एक और काम किया करते थे, हम यहाँ पर सनलाइट और क्लोरोफिल लिखा करते थे, याद है आपको, क्लोरोफिल। अब स्टूडेंट ये सनलाइट और क्लोरोफिल एरो के ऊपर लिखना ये हमें क्या इंडिकेट करता है, तो इसके बारे में मैं बताता हूँ आपको कि जो कंडीशंस हैं, conditions, condition during during the reaction. Reaction के दौरान जो कंडीशन है, जो सिचुएशन है, जिस जगह पर रिएक्शन परफॉर्म की जा रही है, जिस टेम्परेचर पर रिएक्शन परफॉर्म की जा रही है, जिस प्रेशर पर रिएक्शन परफॉर्म की जा रही है और जिन जिन चीज़ों की प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती हैं, उन सभी चीज़ों को लिखने के लिए हम इस एरो के ऊपर और नीचे की जगह पर जो है लिखा जाता है उन सभी चीज़ों को। तो जैसे फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन में हम लिखते हैं सनलाइट और क्लोरोफिल। क्यों लिखते हैं? क्योंकि फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन के लिए सनलाइट और क्लोरोफिल का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी है। तो इन दोनों की प्रेजेंस में ही फोटोसिंथेसिस हो सकती है, तो उन चीज़ों को हम एरो पर लिखते हैं, ठीक है। जैसे इसी तरीके से अगर मान लो कि कोई पर्टिकुलर रिएक्शन है जिसके अंदर हमें उस रिएक्शन को किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर परफॉर्म करवाना है, तो उस टेम्परेचर को पर, उस टेम्परेचर को भी हम इसी एरो के ऊपर लिखते हैं। कुछ जगह पर हम कभी-कभी कैटलिस्ट का भी इस्तेमाल में लेते हैं। तो कैटलिस्ट क्या होते हैं एक्चुअल में? ये वो सब्सटेंस होते हैं, substance substance that alter the rate of reaction, rate of reaction. ये कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो किसी भी Chemical Reaction की रेट को चेंज करते हैं, या तो उसकी रेट को कम कर देंगे या उसकी रेट को बढ़ा देंगे। रेट को चेंज करने से मतलब है बेटा कि कितने टाइम में वो Chemical Reaction कंप्लीट हो रही है, है ना, उसको हम बोलते हैं rate of reaction. Rate of reaction को किसे किसको बोलते हैं हम? कितने समय में, समय में रिएक्शन हो रही है, उसे हम बोलते हैं रेट ऑफ रिएक्शन। तो जैसे आपने देखा होगा कि for example setting of curd जो है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, एक लंबी प्रोसेस है, ठीक है। तो इस प्रोसेस के अंदर कभी-कभी हम कैटलिस्ट का यूज़ में लेते हैं और उस कैटलिस्ट से ये प्रोसेस जहाँ पर इसको छः से आठ घंटे लगने थे, सिक्स टू एट आवर का टाइम इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में लगना था, वो थ्री टू फोर आवर के अंदर ही कंप्लीट हो जाती है। अब ये काम कौन करता है? रेट ऑफ रिएक्शन को यहाँ पर इंक्रीज़ कर दिया गया है कि जो जिस रिएक्शन को कंप्लीट होने में आठ घंटे लग रहे थे, अब उसको कंप्लीट होने में केवल चार ही घंटे लग रहे हैं। तो ये जो कैट ये रेट ऑफ रिएक्शन को चेंज करने का काम जो करते हैं उन सब्सटेंस को हम बोले जा, बोलते हैं कैटलिस्ट। तो इन कैटलिस्ट को भी इसी एरो के ऊपर लिखा जाता है। जब हम आगे पढ़ेंगे तो कैटलिस्ट के बारे में भी आपको मैं डिटेल के अंदर बताऊंगा, जिस भी चैप्टर में ही आएगा उसमें, ठीक है। तो ये एक और चीज़ जो है यहाँ पर बताई। अब यहाँ पर जो है हम Chemical Equation को और भी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए फिजिकल स्टेट्स भी लिखते हैं। फिजिकल स्टेट के लिए आपको कुछ सिंबल्स हैं, उनको लर्न करना पड़ेगा। जैसे सॉलिड के लिए आपको एस, लिक्विड के लिए स्मॉल एल, गैस के लिए स्मॉल जी और एक्वस, एक्वस मीडियम के लिए या फिर सॉल्यूशन के लिए ए क्यू, ठीक है। ये चार सिंबल हैं, ये आपको लर्न करने पड़ेंगे। ये बेसिकली क्या दिखाते हैं कि कौन सा हमारा कंपाउंड, मॉलिक्यूल और एलिमेंट जो है वो कौन से स्टेट में है। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास में फोटोसिंथेसिस के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो गैसियस फॉर्म में होती है। प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को गैसियस फॉर्म से, अ, इनटेक करता है, अ, स्टोमेटा की हेल्प से। ठीक ऐसे ही एच टू ओ जो है यहाँ पर लिक्विड के फॉर्म में होता है, जो कि रूट से अपटेक किया जाता है। तो ये जो है इनकी हमें फिजिकल स्टेट भी लिखनी होती है। जो ग्लूकोज बनेगा वो एक्वस के अंदर बनेगा और ये जो ऑक्सीजन होगी वो अगेन गैसियस फॉर्म में बनेगी, जो कि फिर प्लांट के द्वारा एनवायरनमेंट के अंदर बाहर निकाल दी जाएगी प्लांट से गैसियस फॉर्म के अंदर। तो ये जो आप, अ, देखोगे कि कई सारी रिएक्शन के नीचे G, L, S, A Q ये लिखे हुए रहते हैं, ये एक्चुअल में इनके फिजिकल स्टेट्स होते हैं। इनको आपको लर्न करना पड़ेगा कि एस तो है जो सॉलिड के लिए लिखा जाएगा, एल लिक्विड के लिए लिखा जाएगा, जी गैस के लिए लिखा जाएगा और ए क्यू जो है वो एक्वस के लिए लिखा जाता है। अब एक्वस क्या है? एक्वस बेसिकली नाइन्थ क्लास में अगर आपने सॉल्यूशन वाला जो चैप्टर वो पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ऐसे जितने भी सॉल्यूशन जिनके अंदर सॉल्वेंट का काम वाटर करे, उन सभी सॉल्यूशन को हम एक्वस सॉल्यूशन कंसीडर करते हैं। अब कोई कंपाउंड एक्वस स्टेट के अंदर है, कोई सॉल्यूशन अगर एक्वस स्टेट के अंदर है तो वहाँ पर हम एक्वस लिखते हैं, ठीक है, वहाँ पर हम एक्वस लिखते हैं। तो ये सारी बातें थी बेटा Chemical Equation की। अब नेक्स्ट क्लास में हम और इसके आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक पर। I hope कि आपको क्लास जो है वो इंटरेस्टिंग लगी होगी, कंसेप्ट थोड़े बहुत समझ में आए होंगे। और अगर आपको कंसेप्ट समझ में आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर दें। इसके अलावा, अ, अगर आप चैनल पर जब विजिट करोगे तो चैनल के ऊपर आपको Playlist के अंदर एक एक्टिविटी की वीडियोस भी मिलेंगी। कुछ एक्टिविटीज़ मैंने अपलोड कर रखी है और फर्स्ट चैप्टर की आपकी जितनी भी एक्टिविटी है वो सारी की सारी वहाँ पर अपलोडेड हैं पहले से, तो आप उनको भी देख सकते हो। तो ये एज ए होमवर्क आप समझो कि एक्टिविटी 1.1 जो है, एक्टिविटी 1.1 वो आपको देखनी है। इसके अंदर हमने मैग्नीशियम रिबन को बर्न करने की जो प्रोसेस है वो यहाँ पर समझाई हुई है, तो वो आप ज़रूर देख लेना। मिलता हूँ आपसे नई वीडियो के अंदर एक और नई टॉपिक के साथ। Thank you.